दोस्तों, आपका Ek Nazar Krishi चैनल में स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज दिखाते हैं हम आपको मेल और फीमेल। फीमेल तो चलो सबको ही पता है, लेकिन मेल दिखाता हूँ आपको आज मैं कि मेल मेल में क्या पहचान है। अब हम पौधे तो ले लेते हैं और मेल और फीमेल का उसमें वो विपणन हो जाता है कि मेल और फीमेल चाहिए हमें। तो मेल जो है देते हैं कि बताते हैं पाँच पौधे के बाद एक मेल लगना चाहिए, कोई बताते हैं दस पौधे के बाद एक मेल लगना चाहिए। लेकिन चलो वो तो अच्छी बात है जो बताते हैं चार पौधे के बाद एक पांचवा मेल लगना चाहिए, लेकिन मेल भी एक ऐसे होना चाहिए जो मतलब मेल सही हो, ऐसे मेल ना हो कि जिसमें बाद में पछताना पड़े। सिर्फ हम यहाँ से एक दिखाते हैं आपको पौधा, थोड़ा दूर तो है लेकिन धूप भी है। और इस ये देखिए ऊपर पेड़ और इसके नीचे एक मेल है और बिल्कुल हरा है और हरे हरे पत्ते, लंबे पत्ते दिखाई दे रहे हैं। ये हवा से टहनी हिल भी रही है। हम नज़दीक दिखाएँगे आपको, लेकिन पहले हम आपको दूर से दिखाते हैं। तो ये मेल अलग से पहचान हो रही है फीमेल के बीच में। ये देखिए हिल भी रही है पत्ते। और यहाँ पे देखिए आप, इसमें जो है मेल और फीमेल के अंदर इसमें पत्ते की पहचान और पत, मेल की पहचान। तो अब चलकर दिखाता हूँ मैं आपको खेत में। अब हम पौधे तो ले लेते हैं और पूछते भी है कि पौधे मेल जो है कितने इसमें लगना चाहिए। चलो अच्छी बात है वो तो कि मेल जो है वो चार पौधे के बाद बता रहे हो भी, वैसे गलत है क्योंकि हमने भी लगाया है, ऐसी बात नहीं है। ये देखिए एक पौधा, दूसरा, तीसरा और चौथा के हमने मेल लगाया है। इसके ऊपर आगे भी जो है चार पौधे इधर को है, यानी कि एक लाइन में जो है पूरे ही वो फीमेल है। अब मेल दिखाता हूँ मैं आपको कि हम मेल लेने जाते हैं और हम पौधे ले लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको पौधे के बारे में एक वीडियो पहले भी दिखाई थी कि हम पौधे जो है लेते हैं तो हम पौधे को जो है ये नहीं हम किसी से पूछते कि हमने पौधा लेना है तो ये पौधे में इसमें सही पहचान क्या है।
और पौधा हमारे को किस ढंग का चाहिए। हम लेते हैं सिर्फ़ मेल, फीमेल और वैरायटी भी नहीं पूछते कई बार कि ये कौन सी वैरायटी है। अगर वैरायटी पूछ लेते हो तो यहाँ एक दो वैरायटी देते हैं सिर्फ़। लेकिन मेल में हमें इतना नहीं बताते कि मेल जो है किस ढंग से मेल होना चाहिए और सही मेल जो है कैसे होना चाहिए। तो अब हम आपको सही मेल बताते हैं कि मेल जो है किस ढंग से होना चाहिए और जो मेल ख़राब है निकला वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो मेल जो है किस ढंग से जो है ख़राब है। तो अब मैं इस, इस वक्त मेल के नीचे ही पहुंचा हूं और ये पौधा जो है सामने दिखाई दे रहा है, ये देखिए, ये मेल है और ये नौ साल का पौधा है। और जो मैं आपको दूसरा पौधा दिखाता हूँ अभी, वो पौधा जो है अभी मेल का जो है वो नौ साल का नहीं है, वो सिर्फ सात साल का पौधा है। लेकिन मेल की पहचान एक करनी बहुत मुश्किल है वैसे, और आसान भी है। तो अब मैं आपको उस चीज़ को दिखाता हूँ मेल में कि हम मेल में किस ढंग से पहचान कर सकते हैं और मेल हमारा कैसे होना चाहिए। अब है तो ये भी मेल है, ये देखिए, ये भी मेल है और साथ में वो फीमेल है, ये देखिए पार, ये फीमेल है और इसको देखिए तो ये मेल है। तो इसमें सबसे ज़्यादा मेल की पहचान किस ढंग से करें। अब इसमें मेल फीमेल आपको मैं साइड में दोनों दिखा रहा हूँ, देखिए ये मेल है, फीमेल है, तो इसमें कितने बड़े पत्ते हैं, ये देखिए कित कितने बड़े पत्ते हैं। और फीमेल देखिए, ए, मेल देखिए तो इसमें कितने छोटे पत्ते हैं, ये देखिए छोटे छोटे पत्ते हैं। और हमेशा ही मेल की ये पहचान है कि मेल में पत्ते छोटे ही होते हैं, बड़े पत्ते नहीं होते। ये से आपके सामने है, कोई ऐसे नहीं है। और ये जो है फीमेल है, इसमें पत्ते की पत्ते जो बड़े हैं और ये फीमेल है तो इसमें ये पत्ते जो है छोटे हैं, ये देख लीजिए आप ऊपर भी। ये तो हुई पत्ते की पहचान कि मेल और फीमेल में, फीमेल में बड़े पत्ते होते हैं और मेल में छोटे पत्ते होते हैं। लेकिन असलियत में पहचान किस ढंग से जो है लगाई जाए। अब सिर्फ मैं आपको एक दो टहनी यहाँ पे दिखाता हूँ।
जैसे हमारा मेल ये तना है और तना निकलते ही ये देखिए, ये छः फुट पे हमने इसको भी काट दिया था और छः फुट में हमने ये दो शाखाएँ हो गई, एक इस साइड हुई तो एक उस साइड गई हुई, ये देखिए आपके सामने है। और फूल लगना जो है छः फुट के बाद ही फूल लगना शुरू हो जाते हैं इसमें। ऐसा मेल चाहिए हमें। अब मेल की सही पहचान यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ से जो शुरू हुआ, ये देखिए। अब मैं आपको सिर्फ यहाँ दिखाता हूँ, यहाँ पे छोटी टहनी, जैसे ये पत्ते हैं, ये देखिए, ये इस वक्त झड़ चुके हैं और झड़े ये जब पतझड़ चला है। अब इसमें ऐसा जो है, ये जो है आप नक्के देख रहे हैं, ये अंकुर, एक अंकुर ये है, ये है, इधर है अंकुर, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी अंकुर है, ये साथ में अंकुर है। ये देखिए कितने अंकुर है इसमें, और बिल्कुल नज़दीक से जो है टहनियों में जो है अंकुर चल रहे हैं इसमें फूल के। और छः फुट पे भी ऐसे ही अंकुर है, यहाँ पे देखिए ये अंकुर जो है फूल वाला है, यहाँ से ही जो है ये आगे अंकुर निकलेगा और इसमें जो है आगे को फूल निकलना शुरू हो जाएगा। क्योंकि असली मेल की पहचान ये है। तो इसमें जो है मतलब सारे में जो है ये फूल आने शुरू हो जाएँगे। तो ये देखिए आपके सामने ही ऐसे ही अंकुर जो है इसमें नक्के सारे में है, नज़दीक है, बिल्कुल इंच इंच का फ़र्क है। अब थोड़ी वीडियो तो थोड़ी लंबी बन जाएगी। अब चलता हूँ मैं उस पौधे के पास जो पौधा हमारा ख़राब हुआ और जो हमने असली पहचान जो है आपको बता ही दी है कि इस ढंग से जो है, एक बार ये आप और देख लीजिए, ये देखिए ये अंकुर है, ये जो दिखाई दे रही है, ये अंक है इसमें ही है, ये फूल वाली है, कितने नज़दीक है ये। अब मैं उस मेल को दिखाऊंगा आपको जो बिल्कुल ख़राब मेल निकला हमारा, और मैंने पहले भी दिखाया था आपको मेल। ये देखिए अभी पतझड़ भी चला है तो कीवी भी अभी इसमें है। तो अब मैं मेल के उसमें जा रहा हूँ पौधे को दिखाने आपको कि मेल का पौधा भी एक बार आप देख लें। मेल सही होना चाहिए, ऐसा ना हो कि मेल गलत आ जाए।
अब इस मेल के साथ में पहुँच चुका हूँ मैं। ये देखिए, ये मेल ये मेल का पौधा है, ये मेल है। तो ये पौधा जो है ये अभी सात साल का हुआ और वो पौधा मैंने आपको नौ साल का बताया। तो इसमें भी जो है टहनी देखिए आप, ये लगता है कि ये मेल है। ये पत्ते देखना इसके ज़रा, इसके पत्ते ही जो है एक एक पत्ता जो है मतलब दो पत्ते मिलाकर तीन पत्ते मिलाकर खाना खा सकता है लोग इस पत्ते के ऊपर। इतना बड़ा पत्ता है ये। और फूल जो है इसमें कहाँ लगेगा? आगे जाकर टहनियों में उधर। ये देखिए, इसमें वो कहीं भी आपको अंकुर दिखाई दे रहा है। ये देखिए, एक अंकुर यहाँ पे है, यहाँ नीचे है और दूसरा यहाँ पे, यानी कि छः इंच पे अंकुर है। ये देखिए, अब ये हमारा मेल खराब जो है निकल गया। और लगते हैं फूल, ऐसी बात नहीं है, फूल आते हैं इसमें, लेकिन कहाँ आते हैं? इधर लास्ट में, दूर छः फुट वहाँ पर रह गया पार। और ये जो इस टाइम दस दस फुट लंबी जो है आगे ये आई है, तो इसमें जो है आगे फूल लगेगा दस फुट के बाद, जबकि हमारे को छः फुट से जो है फूल छः फुट पे ही जो है फूल हमारा लगना चाहिए। तो अब यहाँ पे देखिए, हमने दूसरा पौधा लगा दिया इस पे, ये हमने फीमेल लगाया है। अब फीमेल का पत्ता देखिए और यहाँ मेल ऊपर, ये मेल का पत्ता और फीमेल का पत्ता एक जैसे लग रहा है। ऐसे लगता है कि ये भी फीमेल की तरह है, लेकिन ये मेल है। तो भाइयों, आप भी जो है मेल सही ढंग से लें और मेल का भी ये पूछ कर लें कि मेल अच्छा निकलना चाहिए, गलत मेल ना निकले। कहीं ऐसा ना हो कि अगर मेल गलत निकल गया तो आपकी जो है सारी मेहनत ख़राब हो जाएगी, जैसे कि मेरी हुई। अब ये देखिए इस वक्त ये पौधा, और यहाँ साथ में मैंने तीन फुट के डिस्टेंस पे मैंने फिर ये पौधा लगाया है। अब ये मेरा पौधा जो है फीमेल का जो है ये चालू हो जाएगा। तो अब इसको जो है मैं आगे को या तो इस पौधे को पट दूंगा यहाँ से, क्योंकि इस पौधे को रखने से कोई फ़ायदा नहीं है, इससे सारा मतलब बेकार ही है, इसलिए मेरे को ये पौधा हटाना पड़ेगा यहाँ से और मेरा यहाँ पे ये फीमेल चलेगा, क्योंकि मेरे उधर जो है मैंने एक मेल का पौधा लगाया है, तो ये मेल जो है इसको कवर कर देगा। तो असलियत में मेल लगना चाहिए नौ नौ पौधे फीमेल के और एक मेल लगना चाहिए।
इस ढंग से अगर आपका सही बड़ा बगीचा है तो नौ पौधे लगाकर आगे दसवां मेल लगना चाहिए। अगर आपके दस पौधे ही आ रहे तो ठीक है, फिर वो चार पौधे के बाद एक मेल लगा लो, पांचवा मेल और एक लाइन ऊपर से पूरी दस पौधे की जो है लग जाती है। तो इस ढंग से जो है आपका मेल लग सकता है। लेकिन इस ढंग से मेल ना, मेल बिल्कुल सही होना चाहिए, ऐसा मेल ना हो कि जैसा ये हो रहा है एक बार और देखिए। तो thank you दोस्तों, धन्यवाद। इस वीडियो को देखते रहिए और लाइक सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। धन्यवाद।